हिमाचल के कुल्लो जीला मुख्याले में सूशना एवं प्रसारन मंत्राले भारत सरकार के द्वारा गुरुनानक देव के 550 वी जन्ती पर मल्टी मीडिया परदशनी का युजित किया जा रहा है जिसका शुबाराम योजना बोड के मुखे सलाहकार रमेश शर्मा ने किया जिहां सहायक निदेशक फिल्ड आउट रीच ब्यूरो सूशना एवं प्रशासन शिमला रितेश कपोर ने पुश्वगुज बेट कर स्वागत किया और इस मल्टी मीडिया परदशन के बारे में संपोर्ण जानकारी थी इस दोरान मल्टी मीडिया परदशनी में चल से तर देखकर गुरुनानक देव की जीवनी पर अधाल परदशनी का अवलोकन किया गया मीडिया परदशनी में LCD पर गुरुनानक देव से जुड़े कई चीजों के बारे में जानकारी दी जा रही है कुल्लू जिला में 19 नवंबर तक इस मल्टी मीडिया परदशनी का आवजिन किया जाएगा इस परदशनी में गुरुनानक देव की शिक्षाओं वह विभिन प्रकार की घटनाओं के बारे में जानकारी दी जा रही है आज बारे सरकार द्वारा सुजना मंतरा ले द्वारा ये बहुत अच्छी पहल की गई और भारत के यशाश्वी परदान मंतरी आधरनी शिरी नेंदर मोदी जी द्वारा आज पुरे भारत में अमरी सर और कुछ चिनित जगाओं पर इस कारी करम का आयोजन किया गया और हम कुलूबासी अपने आपको सभागया शाली मानते हैं कि गुरू नानक देब जी जो आज समाज में एक मारक दर्शक के तौर पे आज भी उनके पच्चिनों पे भारत बरशी नहीं बलके भिश्व में लोग उने अपनाते हैं और हमारा जिला कुलू मनी करन गुरू द्वारा साही में गुरू नानक देब जी के चरन पड़े और जिला कुलू को भी पवित्तर किया और इस मौके पर सुचना मंत्राले द्वारा यहां पे एक अच्छा जिला कुलू में गुरू नानक देब जी के उनका सुहरत स्वभाब जो देखने को जो आज इस चैनल के जरीए जो काफी चैनल जहां पे आट-दस चैनलों द्वारा उनके जिमनी के बारे में बताया गय और बहुत अच्छा लगा गुरू नानक देब जी ने हमेशा समाज को एक अतरित करके रखा और हमेशा समाज के प्रती आज भी सभी लोग उनका मान समान करते हैं पाटीज राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज